खुछ दिनों की भूखी तुन्टुनी चिडिया को उसकी पत्नी ने जब खाना खाने को दिया तो उसमें कुछ खाने में मिलावट थी जिसको देखकर तुन्टुनी चिडिया वहां से तुरंट चली जाती है और जाकर एक अपनी सहली से यह सारी बात बताती है और कहती है कि चिडिया बहन चिडिया बहन मेरी पत्नी ने मेरे साथ तो बहुत बड़ा धोखा किया और यह सब कहकर उस सहली से कहती है उसकी सहली कि तुम परेशान बिलकुल भी मत हो लेकिन तुम नीच डिया कहती है परेशान क्यों नहीं हूँ बहन उसने मेरे साथ दोखा जो किया है तो फिर उसकी सहली कहती है कि मैं चलके सारी बात अभी देखूंगी और यह कहकर यह अपने सहली को दिलासा दिला रही थी फिर थोड़ी दिर बाद यूही बाते होती रही और तुम नीच डिया भी कुछ देर तक वहां सांती से बाते करती रही और फिर उसकी सहली ने जो कहा तो देख कर आप भी हैरान हो जाओगे क्योंकि लेकिन दोस्तों यह देखने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दो फिर उसकी सहली तुरंट अपने घर जाती है और कुछ देर बाद वहां से आती है तब तक इधर बहुत रात हो चुकी होती है और उसकी सहली जाकर सो जाती है और इधर वह तुन्नी चिरिया उसकी राह देख रही होती है कि वह अभी आएगी तब तक अचानक कहीं से पैसों की बारिस होने लगी और यह देखकर तुन्नी चिरिया बहुत खुश हो जाती है कि कास मेरे पास यह सारा पैसा आ जाए और बस वह यहीं सपना देखकर रोती रहती थी फिर कुछ देर बाद वह फिर से अपनी सहली के पास जाती है और कहती है कि मैंने आज एक सपना देखा एक जगे पर एक गगरी है जिसमें बहुत धेर सारा पैसा रखा हुआ है और क्यों ना हम उस गगरी को निकालते हैं जिसके कारण हमें बहुत धेर सारा पैसा मिल जाएगा यह कह कर कुनी चिरिया उस जंगल की और चल देती है जहां पास उसको सपने में वह गगरी दिखाई देती है और उसके साथ में उसकी सहली भी वहां जाती है लेकिन उसकी सहली कहती है जब सपना आपने देखा है तो सिर्फ तुम आप अकेली ही वहां जाओ फिर तुनी चिरिया तुरंट वहां से चली जाती है और उस जगे पर खोदने लगती है फिर कुछ खोदने के बाद वहां एक डगरी निकलती है जिसको देखकर तुनी चिरिया बहुत खुस हो जाती है और फिर जब उसे खोलती है तो उसमें बहुत धेर सारा सोना भरा होत यह देखकर तुनी चिडिया बहुत खुस हो जाती है लेकिन फिर वह सोने की तोकरी लेकर जब अपनी सहली के पास आती है और जैसे ही उसे वह खोलती है फिर दोस्तों कुछ ऐसा हुआ जो आप भी देखकर बहुत हैरान हो जाओगे लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर दो फिर उस गगरी को जैसे ही वह उसकी सहली खोलती है तो दोस्तों उस गगरी से बहुत धेर सारी मधुमक्षिया निकल पड़ती है जिसके कारण उसको काट काट कर बुरा हाल हो जाता है तो दोस्तों इस वीडियो से आपको क्या सेख मिली की लालक बुरी बला है कमेंट में जरूर बताना